अज़ीज़ तलबा आदाब। निज़ामत फ़ासलाती तालीम मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के तालीमी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आज के इस प्रोग्राम में एम ए उर्दू साल अव्वल के तलबा के लिए Zabaan ki Tareef और Hind Aariyae का Irteqa मौजू पर सबक़ पेश किया जा रहा है। इंसान हैवान नातिक़ है। ये अपनी जज्बात, एहसासात और ख़यालात को दूसरों तक पहुंचाता है, जो सौती और लफ्ज़ी वसीले से एक दूसरे तक पहुंचते हैं, जिनको ज़ुबान कहते हैं। इसकी दो मुख्तलिफ़ सूरतें होती हैं, एक मानवी और दूसरी ज़ाहिरी सूरत। इज़हार ख़याल की ज़ाहिरी सूरतों से जो सौती लफ्ज़ बनते हैं वो बोली कहलाते हैं। बोली का दायरा महदूद होता है। जब बोली के अल्फाज में मानवी तालमेल होकर वसअत पैदा होती है तो ये ज़ुबान बन जाती है। इस तरह आवाज़ और अल्फाज के मजमूए को ज़ुबान कहते हैं। ज़मां व मकान के एतबार से ज़ुबानों में तग़य्युर और तब्दीली होती है, जिसकी वजह से एक इलाक़े की ज़ुबान से दूसरे इलाक़े की ज़ुबान में इख्तिलाफ़ पाया जाता है, जिसको इस इलाक़े की इम्तियाज़ी ख़ुसूसियत की हैसियत से देखा जाता है। माहिरीन लिसानियात के मुताबिक़ बोली ही ज़ुबान के इर्तिक़ा का अहम वसीला होती है। माहिर लिसानियात विटने कहता है,
ज़ुबान बोलियों का ताल्लुक़ एक दायरे की शक्ल में रहता है। ज़ुबान कुछ अरसे के बाद बोलियों में तक़सीम हो जाती है। बोलियाँ फिर ज़ुबान की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं।
एक और माहिर लिसानियात लेबनीज़ ने भी क़रीब यही बात कही। ज़ुबान फ़ितरी तौर पर इर्तिक़ा की पाबंद होती है। इंसान की समाजी ज़रूरतें उसकी तश्कील में शऊरी तौर पर असरअंदाज़ होती हैं। ज़ुबानों की तश्कील पर गौर करें तो उनके आपसी इख्तिलाफ़ात और इम्तियाज़ात की बुनियाद पर चंद ख़ानदानों में तक़सीम किया जाता है। लिसानी ख़ानदान की बुनियाद ज़ुबान के इख्तिलाफ़ात, इश्तिराक और मुमासिलतें होती हैं।
Hind Aariyae का इर्तिक़ा, आइए अब हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। हिंदुस्तान में आर्या कौम तक़रीबन 2500 क़ब्ल मसीह में आई। इससे क़ब्ल द्राविड़ी कौम का गलबा था, जो सरज़मीन हिंद के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में आबाद थे। इनकी मुख्तलिफ़ बोलियाँ थीं जिनका ताल्लुक़ हिंद यूरोपीय ज़बानों से था। ये ज़ुबान तरक्की करते हुए 2000 क़ब्ल मसीह में हिंदुस्तान में दाखिल हुई। यहाँ पर इसको हिंद ईरानी का नाम दिया गया। हिंद और यूरोपीय ज़बानों में अदब और ज़ुबान दोनों हैसियतों के एतबार से हिंद ईरानी को सबसे क़दीम समझा जाता है। हिंद ईरानी ज़ुबान हिंदुस्तान में इर्तिक़ाई मनाज़िल तय करती रही, जिसमें हिंदुस्तान के जुनूबी इलाक़ों की ज़ुबानें तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, इन सब का तालमेल होता है। आर्यों के इख्तिलाफ़ के बाद ये हिंद ईरानी हिंद आर्याई में तब्दील होती है। हिंद आर्याई को तीन अदवार में तक़सीम किया जाता है। क़दीम हिंद आर्याई दौर 1500 क़ब्ल मसीह ता 500 क़ब्ल मसीह, वस्ती हिंद आर्याई दौर 500 क़ब्ल मसीह ता 1000 ईस्वी और जदीद हिंद आर्याई दौर 1000 ईस्वी ता हाल। क़दीम हिंद आर्याई दौर 1500 क़ब्ल मसीह ता 500 क़ब्ल मसीह है। इस दौर में वैदिक ज़ुबानों को फ़रोग़ मिला जो संस्कृत थी। आर्यों के आपसी मेल मिलाप की वजह संस्कृत ज़ुबान मुक़ामी बोलियों से मुतासिर हुई और आलिमों ने इस ज़ुबान की नोक पलक दुरुस्त की। वस्ती हिंद आर्याई दौर 500 ता 1000 ईस्वी है। संस्कृत एक मखलूत ज़ुबान की शक्ल में फ़रोग़ पाने लगी। मजहबी तहरीकात मसलन बुद्ध मत और जैन मत की तालीमात जो अवाम के लिए हैं, आम अवामी ज़ुबानों में पेश करने के लिए संस्कृत को आम फ़हम बनाया गया। इस तरह प्राकृत वजूद में आई। प्राकृत को भी आलिमों ने अपना वसीला बनाया तो इसमें अदबी हैसियत ज़्यादा फ़रोग़ पाई। लिहाजा अवाम रफ्ता रफ्ता प्राकृत से भी गुरेज़ करने लगे। इस दौर को हिंद आर्याई का तीसरा दौर कहा जाता है, जो 500 ता 1000 ईस्वी पर मुहीत है। इस दौर में प्राकृत इर्तिक़ाई मनाजिल तय करते हुए एक आम बोलचाल की ज़ुबान बन गई। इस बिगड़ी ज़ुबान को अपभ्रंश कहा जाने लगा। चूँकि ये अवाम की ज़ुबान थी, लिहाजा तेज़ी से इर्तिक़ाई मनाजिल तय करते हुए तरक्की करने लगी। इस दौर में हिंद आर्याई ज़ुबान पांच इलाक़ाई ज़ुबानों से मुतासिर हुई।
महाराष्ट्री, इस ज़ुबान में हुरूफ़ इल्लत कसरत से मिलते हैं, जिससे ज़ुबान में लचक मिलती है। इस इलाक़े के गीतों और ड्रामों के ज़रिए इस ज़ुबान को फ़रोग़ मिला। शोरसेनी, मथुरा का इलाक़ा इस ज़ुबान का मरकज़ था। इस इलाक़े में आला तबक़े के लोग रहते थे। यहाँ की ज़ुबान पर संस्कृत की छाप ज़्यादा मिलती है। मगधी, जनूबी बिहार और मशरिक़ी हिंदुस्तान इसका मरकज़ था। ये इलाक़ा आर्याओं के मरकज़ से दूर था, लिहाजा मगधी में गैर आर्याई मुकामी बोलियों का ज़्यादा असर मिलता है। आर्या यहाँ की प्राकृत को भी हिकारत की नज़र से देखते थे। अर्धमागधी, इसके लफ्ज़ी मायने आधी मागधी के हैं। इसका मरकज़ मशरिक़ी उत्तर प्रदेश था। अशोक की तालीमात सबसे पहले इस ज़ुबान में तबलीग़ की गईं। मगरिबी हिंदुस्तान के लोग इसको ही प्राचिया कहते हैं। ये ज़ुबान शाही घरानों में भी राइज थी। पेशाची, संस्कृत में भूत को पेशाची कहते हैं, जिसके मायने कच्चा गोश्त खाने वाले भी बताए जाते हैं। ये संस्कृत की एक अहम बोली है जो बोलचाल में ज़्यादा इस्तेमाल होती थी। इसमें दूसरी ज़ुबानों के भी कई अल्फाज शामिल थे। इस तरह मुख्तलिफ़ अदवार और इलाक़ों का सफ़र तय करते हुए 500 क़ब्ल मसीह ता एक हज़ार के दौर में एक मखलूत ज़ुबान का ह्योला तैयार हुआ, जो अपभ्रंश का दौर कहलाता है। इस ज़ुबान का लफ्ज़ शास्त्रों में मिलता है। प्रोफेसर मसूद हुसैन ख़ां माहिर लिसानियात ने अपनी मारिकतुल आरा तसनीफ़ मुक़द्दमा तारीख़ ज़बान उर्दू में लिखते हैं कि लफ्ज़ अपभ्रंश एक ख़ास ज़ुबान के मायने में सबसे पहले हेमचंद ने इस्तेमाल किया। ये ज़ुबान अवाम में इतनी मकबूल हो गई कि तालीम याफ्ता तबक़ा भी इसकी तरफ मुतवज्जे हो गया। गुजरात, राजपुताना और दो आबा में बोली जाने वाली अक्सर बोलियों पर इसका गहरा असर पड़ा। जदीद हिंद आर्याई एक हज़ार ईस्वी ताहाल। एक हज़ार ईस्वी से हिंदुस्तान में अरब वारिद होने लगे। मोहम्मद बिन क़ासिम ने सबसे पहले सिंध पर कब्ज़ा किया। उसके बाद शुमाल मशरिक़ में हमले होते रहे। गौर ग़ुलामान सल्तनत दिल्ली पर क़ाबिज़ हुए। फिर खिलजी ख़ानदान ने जुनूब तक वुसअत की और सोलहवीं सदी तक मुग़लों की सल्तनत पूरे आबोताब के साथ मज़बूत और मुस्तहकम हो चुकी थी। इन्हीं अदवार में हिंद आर्याई ज़ुबान की तश्कील हुई।
माहिर लिसानियात डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी ने अपनी किताब इंडो आर्यन एंड हिंदी में लिखते हैं, अगर मुसलमानों ने हिंदुस्तान में फतूहात हासिल न की होती, तब भी जदीद Hind Aariyae ज़ुबानें पैदा होती, लेकिन उन्हें जो संजीदा अदबी हैसियत हासिल हो गई है, उसमें ज़रूर देर होती। मसूद हुसैन ख़ां के अल्फाज में हम कह सकते हैं कि मुसलमानों की हिंदुस्तान में आमद से एक नया तमद्दुन और एक नई ज़ुबान की आमद हुई। उन्होंने संस्कृत के फसों को तोड़कर बहुत जल्द हिंदुस्तान में नई ज़ुबान को अपने बल पर खड़ा होना सिखाया। डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी ने लिसानी खसूसियात की बुनियाद पर जदीद Hind Aariyae ज़ुबानों को मुख्तलिफ़ इलाक़ों में तक़सीम किया है। सिंधी, ये सूबे सिंध की ज़ुबान है। इसके बोलने वालों में मुसलमानों की तादाद बहुत ज़्यादा है। इस ज़ुबान पर अरबी का रास्त असर है। देवनागिरी में लिखी जाती है। लैंदा मगरिबी पंजाब में राइज है। उमूमन फ़ारसी रस्मुल ख़त में लिखी जाती है। पंजाबी मगरिब में ये लिंदा या मगरिबी पंजाबी शुमाल और शुमाल मशरिक़ में पहाड़ी ज़ुबानों और जुनूब में बीकानेरी बोलियों से घिरी हुई है। सिख मज़हब की वजह से पंजाबी को बहुत तरक्की हुई। फ़ारसी, गुरमुखी और देवनागरी तीनों रस्मुल ख़त में लिखी जाती है। गुजराती, ये गुजरात, काठियावाड़ और कच्छ की ज़बान है। जदीद गुजराती क़वायद के एतबार से मगरिबी हिंदी बिलखुसूस ब्रिज भाषा से काफ़ी मुतासिर है। अस्मा और अफ़आल के एतबार से ये मगरिबी हिंदी की इत्तिबा करती है, जो दखनी की भी खसूसियत है। राजस्थानी, ये मध्य प्रदेश की ज़ुबान है। ये शौरसेनी अपभ्रंश से निकली है। इसमें क़दीम अदब का बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है। हिंदी के वीर गाथा काल के कई रासू राजस्थानी में मिलते हैं। राजस्थान की कई बोलियां हैं, जिनमें मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी काबिल ज़िक्र हैं। राजस्थान की तहज़ीबी ज़ुबान हिंदी है। मगरिबी हिंदी, ग्रियर्सन ने मध्य प्रदेश की ज़ुबान को मगरिबी हिंदी का नाम दिया है, जिसने सबसे पहले मशरिक़ी और मगरिबी हिंदी में फ़र्क किया है। मगरिबी हिंदी का बराह रास्त ताल्लुक़ शौरसेनी अपभ्रंश से है।
मगरिबी हिंदी की पांच अहम बोलियां ये हैं: खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रिजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली। अब हम मगरिबी हिंदी की पांच अहम बोलियों के बारे में बताएंगे। खड़ी बोली ज़िले अम्बाला की तहसील अम्बाला, ज़िले बुलंदशहर का शुमाली हिस्सा, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर के अजला, देहरादून के मैदानी इलाके खड़ी बोली के इलाके कहलाते हैं। खड़ी बोली में अस्मा की जमा अलीफ नून गुन्ना से बनाई जाती है। मसलन मकां मकाना, औरत औरतां, मर्द मर्दा, खलम खलमा वगैरह। प्रोफेसर ज्ञानचंद जैन ने इसका नाम खड़ी होने की वजूहात अपनी तसनीफ़ आम लिसानियात में दर्ज ज़ैल बताई हैं। नंबर एक, ब्रिज के मुकाबले में खड़ी का लहजा आ का है, इसलिए इसे खड़ी कहा गया है। उर्दू में आ या अलिफ मद आ और हिंदी में आ और आ की मात्रा दोनों खड़े हैं, इसलिए इसे खड़ी कहा गया है। इसके मुकाबले में ब्रिज को जिसका लहजा ऊ का है पड़ी समझा गया। नंबर दो, ब्रिज के मुकाबले में खड़ी में तशदीद का रुझान ज़्यादा है और माकुसी मुसम्मिते डाल ड़े का इस्तेमाल भी ज़्यादा है। ब्रिज में खड़ी का डाल कई मौक़ों पर ड़े हो जाता है, जिसकी वजह से ब्रिज में शीरीनी आ गई है। तीसरी तौजीह के मुताबिक खड़ी दरअसल खरी है। खरी बोली यानी साफ़ सुथरी फसीह। उर्दू और हिंदी दोनों खड़ी बोली के दो अदबी रूप हैं। उर्दू खड़ी बोली का वो रूप है जिसमें संस्कृत तत्सम अल्फाज ना होने के बराबर हैं और अरबी और फ़ारसी के अल्फाज ज़्यादा हैं। हरियाणवी, इसको बांगड़ू भी कहते हैं। ये ज़ुबान दिल्ली के शुमाल मशरिक़ी अजला करनाल, रोहतक, हिसार और गुड़गांव में बोली जाती है। इन इलाक़ों में मुसलमानों की आमदोरफ्त की वजह ज़ुबान में काफ़ी उलटफेर हुआ और खड़ी बोली के अफ़आल इस्तेमाल होने लगे तो कभी पंजाबी के, जैसे खड़ी बोली का करता और कहता, पंजाबी और लिंदा का करदा और कहदा।
हरियाणवी में मिलते हैं। हरियाणवी की पहली तसनीफ़ अब्दुल वासे बांसवी की गराइबुल लुगात समझी जाती है। ब्रिज भाषा ये ये एक अदबी ज़ुबान थी। इस ज़ुबान के अस्मा, अफ़आल और सिफ़ात के आखिर में ओ या ऊ आता है। कृष्ण भक्ति में इसके बेहतरीन नमूने मिलते हैं। सूरदास ने इस ज़ुबान में अपनी शायरी का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा छोड़ा है। इसको अपभ्रंश की जानशीन भी कहा जाता है। शाहजहाँ ने जब दिल्ली को पाए-तख्त बनाया तो आगरे से लोग और दफातीर दिल्ली मुंतकिल हुए, जिससे शहर उर्दू आगरे की बोलियाँ दिल्ली में खड़ी बोली से मुतासिर होकर एक नई ज़ुबान का सबब बनी। ब्रिज के ज़मायर हमारो तुम्हारो बदलते हुए उर्दू में खड़ी बोली से मिलकर हमारा तुम्हारा में तब्दील हुए। ब्रिज में फ़ेल मारियो मारो के बजाय मारिया या मारा इस्तेमाल होता है। ब्रिज में हर्फ नून से जमा बनाई जाती है, मसलन घोड़ों से घोड़न। अमीर खुसरो के अहद में ब्रिज और खड़ी बोली एक दूसरे से आंख मुचोली खेल रहे थे। खुनूजी ये एक हिंदुस्तानी लफ्ज़ है, शाहजहाँपुर के शुमाल में ज़िले फ़र्रुखाबाद में बोली जाती है। इसके मगरिब और शुमाल मगरिब में ब्रिज भाषा और जुनूब में बुंदेली है। मशरिक़ और शुमाल मशरिक़ में अवधी से घिरी हुई है। ब्रिज भाषा की वजह इसकी अदबी हैसियत में कमी वाक़ हुई। इसकी क़वायद की खुसूसियत ये है कि ब्रिज भाषा के बरख़िलाफ़ ऊ ओ पर ख़त्म होता है। ब्रिज और खुनूजी में दोनों में हुर्फ़ सही पर ख़त्म होने वाले अल्फाज के आखिर में वा बढ़ा दिया जाता है, वाव अलिफ बढ़ा दिया जाता है, जैसे हिंदुस्तानी घर खुनूजी में घर वा हो जाएगा। खुनूजी में दरमियानी हे गिर जाती है, जैसे कही हो के बजाय की ओ होगा, मसलन घर घरवा। बुंदेली ये बुंदेलखंड शुमाली आगरे के ज़िलों में राइज है। शुमाल मगरिब में खुनूजी और ब्रिज भाषा से घिरी हुई है। इसके जुनूब मगरिब में राजस्थानी बोलियाँ राइज हैं। जुनूब में इसके हुदूद मराठी से मिलते हैं। इस ज़ुबान का अदबी सरमाया ख़ासा है। मुअन्नस बनाने के लिए नून का इजाफ़ा किया जाता है, जैसे भूत भूतन, कुत्ते कुत्तन। इस तरह क़दीम हिंद आर्याई दौर 1500 ता 500 क़ब्ल मसीह पर मुहीत है, जिसके दौरान वैदिक और संस्कृत ज़ुबानों का रिवाज रहा।
वस्ती Hind Aariyae दौर 500 क़ब्ल मसीह ता एक हज़ार ईस्वी का ज़माना है। इसको माहिरीन लिसानियात मज़ीद तीन अदवार में तक़सीम करते हैं। पाली, जैन मत और बुद्ध मत की तालीमात का दौर, मसीही दौर और प्राकृत ज़बानों का दौर। तीसरा दौर 500 ईस्वी ता एक हज़ार ईस्वी पर मुहित है, जो अपभ्रंश से मुतासिर है। हिंदुस्तान की जदीद ज़ुबानें इसी के मेल जोल से वजूद में आईं। इनमें खड़ी बोली, राजस्थानी, पंजाबी और गुजराती शामिल हैं। जदीद Hind Aariyae का आगाज़ एक हज़ार ईस्वी से होता है। ये लिसानी दौर तहज़ीबी तब्दीलियों का ज़माना है। डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी माहिर लिसानियात ने जदीद Hind Aariyae ज़ुबानों को मगरिबी हिंद की पांच बोलियों का दौर क़रार दिया। खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रिज भाषा, कन्नौजी और बुंदेली। आज हमने ज़ुबान किसे कहते हैं और उसकी अहमियत के बारे में आपको बताया। मैं मुख्तसरन आपको फिर बताती हूँ। ज़ुबान आवाज़ और अल्फाज का मजमुआ है जो हमारे जज्बात, एहसासात, ख़यालात को अदा करने, बाहमी ताल्लुकात का इज़हार करने का बेहतरीन वसीला है। ज़ुबान की वजह से ही बाहमी रब्त ताल्लुक़ और हम आहंगी होती है। तरसील व इबलाग़ में कामयाबी होती है। इसीलिए ज़ुबान तरसील का और इज़हार का बेहतरीन ज़रिया है। आपके ज़हन में ये बात ज़रूर होगी कि ज़ुबान और बोली में क्या फ़र्क़ है। इंसानी ज़िंदगी में ज़ुबान की क्या अहमियत है। अल्फाज ज़ुबान की ज़ाहिरी सूरत होती है और उसका बातिनी हुस्न भी होते हैं। ज़ुबान का दायरा वसी होता है और बोली का दायरा महदूद। ज़ुबान के बोलने वालों की तादाद दूर दूर तक फैली हुई होती है, जबकि ये जोग्राफ़ियाई हुदूद की पाबंद होती है। एक ज़ुबान के इलाक़े में कई बोलियाँ बोली जाती हैं, लेकिन एक बोली वाले इलाक़े में कई ज़ुबानें नहीं बोली जाती। ज़ुबान से अदबी और इल्मी काम लिया जाता है, जिसमें इंतज़ामी, सियासी, तहज़ीबी तमाम शोबे शामिल होते हैं। बोली से एहसासात और तरसील का काम हो सकता है। माहिरीन लिसानियात के मुताबिक बोली तरक्की करते हुए ज़ुबान का रूप इख्तियार कर लेती है। विटने अमरीकी माहिर लिसानियात कहता है, ज़ुबान कुछ अरसे बाद बोलियों में तक़सीम हो जाती है, फिर ये बोलियाँ तरक्की करते हुए ज़ुबान बनती हैं। अब हम आपको Hind Aariyae के इर्तिक़ा के बारे में मुख्तसरन बताएंगे।
माहिरीन लिसानियात के मुताबिक ज़मा व मकान के एतबार से ज़ुबानें मुख्तलिफ़ होती हैं। चुनाचे दुनिया की ज़ुबानों को आठ ख़ानदानों में तक़सीम किया जाता है। यूरोपीय ज़बानें तरक्की करती हुई जब 2000 क़ब्ल मसीह में हिंदुस्तान में पहुँची तो ये हिंद आर्याई कहलाईं। आर्यों का एक बड़ा गढ़ अपने लिसानी विरसे के साथ हिंदुस्तान में दाखिल हुआ। ये ज़ुबान यहाँ की बोलियों से मुतासिर हुई। इस एतबार से हिंद आर्याई रफ्ता रफ्ता मुख्तलिफ़ इलाक़ों में अपना असर रसूख़ बनाती गई और लिसानी छाप छोड़ती गई, जिससे लिसानी तब्दीलियाँ वाक़ हुई और हिंद आर्याई मुख्तलिफ़ इर्तिक़ाई मदारिज तय करती रही। इसको माहिरीन लिसानियात ने तीन अदवार में तक़सीम किया है। क़दीम हिंद आर्याई दौर पंद्रह सौ ता पाँच सौ क़ब्ल मसीह, वस्ती हिंद आर्याई दौर पाँच सौ क़ब्ल मसीह ता एक हज़ार ईस्वी, जदीद हिंद आर्याई दौर एक हज़ार ईस्वी ता हाल। डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी ने जदीद हिंद आर्याई ज़ुबानों की तक़सीम इस तरह की है। सिंधी, लिंदा, पंजाबी, गुजराती, राजस्थानी, मगरिबी हिंदी और मशरक़ी हिंदी। इनमें मगरिबी हिंदी को सबसे ज़्यादा ख़ुसूसियत दी गई, क्योंकि उर्दू के इर्तिक़ा में मगरिबी हिंदी की बोलियाँ ज़्यादा असरअंदाज़ हुईं। खड़ी बोली, उर्दू और हिंदी दोनों खड़ी बोली के अदबी रूप हैं। खड़ी बोली के मुतालिक़ प्रोफेसर ज्ञानचंद जैन तीन खुसूसियात बताते हैं। ब्रिज के मुकाबले में खड़ी का लहजा आ का है, इसलिए उसे खड़ी कहा गया है। उर्दू में आ या आ और हिंदी में आ और आ की मात्रा दोनों खड़े हैं, इसलिए इसे खड़ी कहा गया है। बिर्ज के मुकाबले में खड़ी बोली में तशदीद का रुझान ज़्यादा मिलता है और माकूसी मुसम्मिते डाल ड़े का इस्तेमाल भी ज़्यादा है, मसलन गुड्डी, गाड़ी, गड़ा, गड़ा। तीसरी वजह, खड़ी बोली दरअसल खरी है, यानी साफ़ सुथरी फसी। अगर आप मालूमात में इजाफ़ा चाहते हों तो इन कुतुब का तफसीली मुतालिया कीजिए। मुक़द्दमा तारीख़ ज़ुबान उर्दू, प्रोफेसर मसूद हुसैन ख़ां, हिंदुस्तानी लिसानियात, डॉक्टर मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर, हिंद आर्याई और हिंदी मुतरजिम अतीक़ अहमद, सुनीति कुमार चटर्जी, उर्दू तालीम के लिसानियाती पहलू गोपीचंद नारंग, उर्दू लिसानियात शौकत सब्ज़वारी, हिंदुस्तानी लिसानियात का खाका सैयद एहतिशाम हुसैन। अज़ीज़ तलबा, आज के इस प्रोग्राम में एम ए उर्दू साल अव्वल के लिए Zabaan ki Tareef और Hind Aariyae का Irteqa मौजू पर सबक़ पेश किया गया।
हमारा ये प्रोग्राम आपको कैसे लगा? अपनी राय हमें इस पते पर रवाना कीजिएगा। हमारा पता है निज़ामत फ़ासिलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्चीबौली, हैदराबाद पाँच सिफ़र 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 तीन दो। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।